आप लोगों ने पीटी उषा उड़न परी का नाम तो सुना होगा। अभी हाल ही मैंने भारतीय ओलंपिक संघ की पहली महिला अध्यक्ष बनाया गया है और इन्हें आप लोग अपनी स्क्रीन पर भी देख रहे होंगे। इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन का अध्यक्ष बनाया गया है। और इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन की बात करें तो 1927 में इसकी स्थापना हुई थी। नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। और अब इसकी अध्यक्ष प्रेसिडेंट कौन बन चुकी हैं? पीटी उषा। और पीटी उषा को कुछ समय पहले राज्यसभा सदस्य भी बनाया गया था। राज्यसभा सदस्य भी मनोनीत किया गया था राष्ट्रपति के द्वारा। और राज्यसभा की बात करें तो आप देखें कि संसद की बात हो रही है, तीन अप्रैल उन्नीस सौ बावन में स्थापना हुई थी। दो सौ पचास आप लोग सदस्य देखने को मिलेंगे। दो सौ अड़तीस का विधायकों के द्वारा चुनाव होता है और बारह सदस्यों का राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत कर किया जाता है। तो उन बारह सदस्यों में से पीटी उषा को भी आप देखिए मनोनीत किया गया था। तो आज हम लोग इनके बारे में एक सामान्य चर्चा कर लेते हैं। इनके बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी है उसे देख लेते हैं। कुछ और पिक्चर हैं, आप लोग इन्हें भी देख सकते हैं। ये आप देखिए राज्यसभा में आप लोग इन्हें देख रहे हैं और ये आप देखिए प्रधानमंत्री मोदी के साथ आप लोग इनकी पिक्चर देख रहे होंगे। अगर हम लोग पीटी उषा की बात करें तो इनका पूरा नाम पिलावुलकंडी थेक्केपारंबिल उषा है, पीटी उषा है। इनके अन्य नामों की बात करें तो पयोली एक्सप्रेस या गोल्डन गर्ल के नाम से भी आप लोग इन्हें जानते हैं, उड़न परी के नाम से भी जानते हैं। इस तरह के क्वेश्चंस कई बार आप देखते हैं परीक्षाओं में पूछ लेता है। और 27 जून उन्नीस सौ चौंसठ में पयोली कुज्जिकोडे केरल में इनका जन्म हुआ था। अब आप लोग कहेंगे केरल चलिए, तो ये आप लोगों को हमारा प्यारा अपना भारत दिख रहा है, इसमें केरल आप लोग देख रहे हैं। केरल की अगर बात करें तो आप देखेंगे केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम है, इसकी इसकी सीमा कर्नाटक और तमिलनाडु से लगती है। और एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में इसे राज्य बनाया गया था। विधानसभा में एक सौ इकतालीस सीटें हैं, राज्यसभा में नौ सीटें हैं, लोकसभा में बीस सीटें देखने को मिलेंगी। अड़तीस हजार आठ सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर में आपका केरल फैला हुआ है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। इनके माता का नाम इनकी टीवी लक्ष्मी और इनके पिता का नाम ई पी एम पीतल और इनके पति का नाम बी श्रीनिवासन इनके पति का नाम है।
और इनका बेटा ही एक उज्जवल इनके बेटे का नाम है। प्रोफेशन की बात करें तो ट्रैक एंड फील्ड एथलीट रही हैं। और देखिए, जब भी हमारे देश में किसी व्यक्ति की बात होती है, किसी शख्स की बात होती है, तो उसका धर्म पहले देखा जाता है, तो हिंदू धर्म से है ये। और जब वे सातवीं क्लास में पढ़ती थी तब उन्होंने एक टीचर के कहने पर क्लास की चैंपियन छात्रा के साथ रेस लगाई थी और ये और वे ये रेस जीत गई थी। तभी से उनके मन में खेल की प्रति रुझान और अधिक बढ़ गया। और साल 1976 में केरला सरकार ने महिलाओं के लिए एक स्पोर्ट सेंटर की शुरुआत की थी और उस वक्त पीटी उषा ने जिले का प्रतिनिधित्व करने का फैसला लिया था। वही जब वे 12 साल की थी तब उन्होंने नेशनल स्पोर्ट्स गेम्स में चैंपियनशिप जीती थी और तभी से वे लाइमलाइट में आई थी। अगर आप लोग इनके करियर को देखें तो 1980 में मास्को ओलंपिक खेलों में भाग लिया था और कराची अंतर्राष्ट्रीय आमंत्रण खेलों में इन्होंने 4 स्वर्ण पदक प्राप्त किए थे। 1981 में आप देखेंगे तो पुणे अंतर्राष्ट्रीय आमंत्रण खेलों में इन्होंने 2 स्वर्ण प्राप्त किए थे। उसी साल हिसार अंतर्राष्ट्रीय आमंत्रण खेलों में 1 स्वर्ण पदक इन्होंने प्राप्त किया था और लुधियाना अंतर्राष्ट्रीय आमंत्रण खेलों में इन्होंने 2 स्वर्ण पदक प्राप्त किए थे। अगर आप लोग 1982 की बात करें तो आप देखेंगे कि विश्व कनिष्ठ प्रतियोगिता सियोल में 1 स्वर्ण पदक 1 रजत पदक इन्होंने जीता था और नई दिल्ली एशियाई खेलों में इन्होंने 2 रजत पदक अपने नाम किए थे। उन्नीस सौ तिरासी में कुवैत में एशियाई दौड़ कूद प्रतियोगिता में 1 स्वर्ण पदक 1 रजत पदक इन्होंने हासिल किया था और नई दिल्ली अंतर्राष्ट्रीय आमंत्रण खेलों में इन्होंने 2 स्वर्ण पदक प्राप्त किए थे। और आप देखेंगे उन्नीस सौ चौरासी में इंगलवुड संयुक्त राज्य में अंतर्राष्ट्रीय आमंत्रण खेलों में इन्होंने 2 स्वर्ण पदक प्राप्त किए थे। 1985 में चेक गणराज्य में ओलोमोग में विश्व रेलवे खेलों में 2 स्वर्ण पदक 2 रजत पदक जीते थे और उन्हें सर्वोत्तम रेलवे खिलाड़ी घोषित किया गया था। और भारतीय रेलवे के इतिहास में यह पहला अवसर था जब किसी भारतीय स्त्री या पुरुष को यह सम्मान मिला था। प्रयाग के विश्व ग्रां प्री खेल में इन्होंने 400 मीटर बाधा दौड़ में चौथवा कौन सा पांचवा स्थान इन्होंने प्राप्त किया था। और लंदन के विश्व ग्रां प्री खेल में 400 मीटर बाधा दौड़ में इन्होंने कांस्य पदक आप देखेंगे प्राप्त किया था। और विश्व लावा के विश्व ग्रां प्री खेल में 400 मीटर बाधा दौड़ में इन्होंने रजत प्राप्त किया था पदक। और पेरिस के विश्व ग्रां प्री खेल में 400 मीटर बाधा दौड़ में इन्होंने चौथा स्थान प्राप्त किया था। बुडापेस्ट के विश्व ग्रां प्री खेल में इन्होंने 400 मीटर दौड़ में कांस्य पदक आप देखेंगे अपने नाम किया था। लंदन के विश्व ग्रां प्री खेल में रजत पदक, ओस्तावा के विश्व ग्रां प्री खेल में आप देखेंगे रजत पदक इन्होंने। और कैनबरा की विश्व कप खेलों में 400 मीटर बाधा दौड़ में इन्होंने पांचवा स्थान और 400 मीटर में आप देखेंगे कि चौथा स्थान इन्होंने प्राप्त किया था।
और जकार्ता की एशियाई दौड़ कूद प्रतियोगिता में इन्होंने चार कितना पांच स्वर्ण एक कांस्य पदक जीता था। फिर 1986 में आप देखेंगे मास्को की गुड बिल खेलों में 400 मीटर में इनका छठवां स्थान आया था। और सेउल की एशियाई खेलों में इन्होंने चार स्वर्ण एक रजत प्राप्त किया था। और मलेशियाई मुक्त दौड़ प्रतियोगिता में एक स्वर्ण पदक 1986 की बात हो रही। और सिंगापुर के लायंस दौड़ प्रतियोगिता में तीन स्वर्ण इन्होंने पदक प्राप्त किए थे। और नई दिल्ली में आप देखेंगे नई दिल्ली के चार राष्ट्रीय आमंत्रण खेलों में इन्हें दो स्वर्ण पदक मिले थे। फिर आप देखेंगे उन्नीस सौ सतासी में सिंगापुर की एशियाई दौड़ कूद प्रतियोगिता में तीन स्वर्ण पदक दो रजत पदक इन्होंने हासिल किए थे। उसी साल कुआलालंपुर की मलेशियाई मुक्त दौड़ प्रतियोगिता में दो स्वर्ण इन्होंने गोल्ड मेडल जीते थे। और नई दिल्ली के अंतर्राष्ट्रीय आमंत्रण खेलों में इन्होंने तीन स्वर्ण पदक जीते थे। कलकत्ता दक्षिण एशिया संघ खेलों में इन्होंने पांच स्वर्ण पदक प्राप्त किए थे। रोम में उसी साल दौड़ की विश्व चैंपियनशिप में भाग लिया था और 400 मीटर की बाधा दौड़ के फाइनल में प्रवेश पाने वाली पहली भारतीय बनी थी। 1988 में सिंगापुर मुक्त दौड़ प्रतियोगिता में तीन स्वर्ण पदक इन्होंने जीते थे और नई दिल्ली में ओलंपिक पूर्व दौड़ प्रतियोगिता में दो स्वर्ण पदक इनके नाम हुए थे। और सेउल ओलंपिक में आप देखें 400 मीटर बाधा दौड़ में हिस्सा लिया था। उन्नीस सौ नवासी में नई दिल्ली की एशियाई दौड़ कूद प्रतियोगिता में चार स्वर्ण पदक दो रजत पदक इन्होंने हासिल किए थे। और कलकत्ता में अंतर्राष्ट्रीय आमंत्रण खेलों में इन्होंने तीन स्वर्ण पदक जीते थे। मलेशियाई मुक्त दौड़ प्रतियोगिता में चार स्वर्ण पदक इन्होंने हासिल किए थे। उन्नीस सौ नवासी की बात हो रही है। और 1990 में बीजिंग एशियाई खेलों में तीन रजत पदक मिले थे। उन्नीस सौ चौरानवे में हिरोशिमा एशियाई खेल में एक रजत पदक इन्होंने और पुणे के अंतर्राष्ट्रीय अनुमति खेलों में एक कांस्य पदक इन्हें मिला था। फिर उन्नीस सौ पंचानवे में चेन्नई के दक्षिण खे, एशियाई खेलों में एक कांस्य पदक, पुणे के अंतर्राष्ट्रीय अनुमति खेलों में एक कांस्य पदक उन्नीस सौ पंचानवे में उन्होंने प्राप्त किया। फिर उन्नीस सौ छियानवे में एटलांटा ओलंपिक खेलों में इन्होंने भाग लिया और उसी साल पुणे के अंतर्राष्ट्रीय अनुमति खेलों में एक रजत पदक प्राप्त किया। उन्नीस सौ संतानवे में पटियाला के अंतर्राष्ट्रीय अनुमति खेलों में एक स्वर्ण पदक इन्होंने हासिल किया था। उन्नीस सौ अंठानवे में फुकुओका की एशियाई दौड़ कूद प्रतियोगिता में एक स्वर्ण, एक रजत, दो कांस्य पदक इन्होंने हासिल किए थे। और आप देखेंगे कि नई दिल्ली में उसी साल राजा भालेंद्र सिंह दौड़ प्रतियोगिता में दो स्वर्ण, एक रजत पदक, बैंकॉक एशियाई खेलों में इन्होंने चार सौ इंटू चार, चार इंटू चार सौ रिले दौड़ में एक रजत पदक हासिल किया था। उन्नीस सौ निन्यानवे में आप देखेंगे काठमांडू के दक्षिण एशियाई खेलों में एक स्वर्ण, दो रजत पदक, नई उसी साल नई दिल्ली में राजा भालेंद्र सिंह दौड़ प्रतियोगिता में एक स्वर्ण पदक इन्होंने हासिल किया। और आप देखिए सन 2000 में फाइनली पीटी उषा ने एथलीट से संन्यास ले लिया था। तो आप लोग देख सकते हैं इनके गोल्ड मेडल, सिल्वर, रजत गला भरा पड़ा हुआ है, तो इनकी बात हो रही है, ठीक है।
और इस तरह से आप देखिए रहा है इनका सफर। पुरस्कारों की बात करें तो सन उन्नीस सौ चौरासी में एथलीट खेल के प्रति उनके प्रयास और उत्कृष्ट सेवा एवं साथ ही राष्ट्रीय का ना राष्ट्र का नाम ऊंचा करने के लिए पीटी उषा को अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया गया था। अब अर्जुन अवार्ड की बात करें तो एक खेल के क्षेत्र में दिया जाता है और एक कब दिया जा, पहली बार कब दिया गया था? 1961 में ये शुरू हुआ था। सन 1985 में पीटी उषा को देश के चौथे सबसे बड़े सम्मान पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। पद्मश्री पहली बार उन्नीस सौ चौवन में शुरू हुआ था। इसके अलावा इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन ने पीटी उषा को sports person of the century एवं स्पोर्ट्स विभिन्न ऑफ द मिलियन का खिताब भी दिया था। और सन 1985 में जकार्ता में हुए एशियन एथलीट मीट में पीटी उषा को बेहतरीन खेल के लिए ग्रेटेस्ट वुमेन एथलीट का खिताब मिला था। 1985 एवं 1986 में वर्ल्ड ट्रॉफी से बेस्ट एथलीट के लिए पीटी उषा को सम्मानित किया गया था। 1986 के एशियन गेम्स के बाद पीटी उषा को Adidas golden shoe award for the best athlete का खिताब भी दिया गया था। इनकी जीवन कथा भी है। पीटी उषा के जीवन की आत्मकथा का नाम गोल्डन गर्ल है, जो उन्नीस सौ सतासी में लिखी गई थी। और जैसा कि बताया कि 2022 में पीटी उषा को राज्यसभा के लिए मनोनीत किया गया था राष्ट्रपति के साहब के द्वारा। तो इस तरह से आप लोग कह सकते हैं कि इनकी एक शॉर्ट Biography है पीटी उषा की, तो इन्हें आप लोग जरूर पढ़िएगा, जरूर इनके बारे में जाना करिएगा। हमारे देश की एथलीट हैं पीटी उषा। और आप देखेंगे कि पहली भारतीय ओलंपिक संघ की पहली महिला अध्यक्ष भी बनी है, ये भी आप लोगों को याद होना चाहिए। इन्होंने कई मेडल आप देखें अपने नाम किए हैं, क्या कई मेडल अपने नाम किए हैं। और केरल में आपको बता दूं इसी तरह के नाम रखे जाते हैं, तो आप लोगों को ज़्यादा परेशान नहीं होना है। और इनका नाम उच्चारण करने में बड़ी परेशानी भी होती है। Queen of Indian track Payyoli express के नाम से आप लोग इन्हें जानते हैं। इनका पूरा नाम पिल्ला पिलावुलकंडी थेक्केपारंबिल उषा है। अब आप देखिए, चलिए तो आप लोग देखते रहिए और बताइए किसी और के बारे में अगर बात करनी हो तो उसका नाम आप लोग नीचे बता सकते हैं, क्योंकि जो भी चर्चा में रहता है तो उसके बारे में हम लोग जानते रहते हैं, बात करते रहते हैं।